मैं रुपेश सर पिछले एक साल से यूट्यूब पर हूँ और बच्चों को बायोलॉजी शुरुआत में मैंने पढ़ाना शुरू किया था, लेकिन कुछ ऐसी बात हुई कि मैं कोर्स के बारे में बताना शुरू किया। खैर, ये हमारा तो ये पर्सनल मैटर है। मैं जो ये छोटा एक संदेश देना चाह रहा हूँ कि इस वक्त जो है हमारे पटना के जो एक बेहतरीन शिक्षक हैं Khan sir, Khan GS research centre के नाम से वो अपना इंस्टीट्यूट चला रहे हैं। और इस वक्त कोरोना काल में जो मैं उसका जो वीडियो देख रहा था, हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है उनसे पढ़े हुए हैं। और मैं व्यक्तिगत तौर पे तो नहीं जानता हूँ, लेकिन उनके कंटेंट जो यूट्यूब पे मैंने देखा था, बहुत सारे वीडियो जो लगातार उसके आ रहे थे कोरोना के रिगार्डिंग और सब्जेक्ट वाइज भी आ रहे थे, तो उनके कंटेंट और उसके व्यक्तित्व को जो हमारे जो स्टूडेंट्स जो जो बोल रहे थे, तो उनको तो देखने के बाद तो ये बात तो श्योर हो गया कि वो बहुत ही बेहतरीन शिक्षक हैं। उनमें ज्ञान जो है वो कूट कूट कर भरा हुआ है और इस तरह की महान हस्ती को भी हमारे सोशल मीडिया वाले ने नहीं छोड़ा और उनके कास्ट को लेकर जो है सवाल खड़ा करने लगे हैं। तो मैं आपको ऐसे लोगों को मैं बताना चाह रहा हूँ कि शिक्षक की कोई जाति नहीं होती है। शिक्षक की सिर्फ और सिर्फ जो है वो एक अनमोल रत्न के जैसा है और उनसे बड़ा कोई व्यक्तित्व नहीं होता है। और उस व्यक्तित्व को तो आप जो है इस तरह की टीका टिप्पणी से दूर ही रखें। सौ बात का एक बात कि शिक्षक की कोई जाति नहीं होती है। मैं खान सर को अभिवादन करता हूँ और मैं माफ़ी चाहता हूँ इस बात को लेकर कि आप जैसे शिक्षक को भी सोशल मीडिया के कुछ लोगों ने इस तरह की जो है हरकतें किया, तो इससे शिक्षा जगत शर्मसार है। लेकिन जो भी लोगों ने आपके समर्थन में कुछ आवाज़ उठाई है, तो उन सभी को हमारी तरफ से जो है हमारा भी समर्थन है कि आपके के रिगार्डिंग इस तरह की कोई भी टीका टिप्पणी नहीं हो चा, होनी चाहिए। आप लगे रहें और डट कर मुकाबला करें, हम सभी आपके साथ हैं।